हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं 2018-19 में 80,000 करोण की सरकारी संपती बेचेगी सरकार क्या पूरे देश को अमीरों की पूजी बना देंगे मोदी मोदी सरकार का अरोप है कि वो देश के संसयांतनों को उद्योगपतियों के हाथों में स्टॉप रही है कारधन वापस प्लाकर सभीक की जेव में 15 लाग डालने के वादे पर आईए सरकार उद्योपतियों की जेवे भर रही है मोदी सरकार ने सत्ता में आते ही सरकारी कंपनियों को बेचना शुरू कर दिया है इस प्रक्षिया को विनिवेश कहा जाता है सरकार ने चालू वित्य वर्ष 18-19 में विनिवेश की जरी अच्छी हजार करोन रुपे के लक्ष को हासल करने का उद्देश रखा है इसके लिए केन सरकार नौ सर्वजनी कंपनी की संपतियां बेचने की योजना बना रही है मोई सरकार 2014 में सत्ता में आने के बाद लगातार सरकारी संपतियों को पूज़पतियों के हाथों में सौफ रही है 2014 से अब तक 2,000,000 करोन से ज्यादा की सरकारी संपतियां बेची जा चुकी है सरकार ने 2014-15 में विनिवेश से 31,350 करोन रुपे कमाए 2015-2016 में 25,312, 2016 में 45,517, 2018 में 1,000,000 करोन रुपे बिजनिस स्टांडर्ड की रिपोर्ट के मताबिक इन में Air India, Pavanhans, हिंदुस्तान Floral Barkans और हिंदुस्तान New Sprint शामिल है बिक्री के लिए इन कमपनियों की संपतियां की पहचान कर ली गई है लेकिन इस तरह से संपतियां बेचना जनता की हित्में नहीं है क्योंकि इस तरह से सब कुछ नीजी हातों में चला जाएगा जो सामान और सेवाएं अभी तक जनता को सस्तिम मोहिया कराए जा रहे थे उनके दाम बढ़ जाएंगे सरकार की ओर से ये जो भी वस्तिम मिलती है उनका उतपादन सरकारी कंपनियों में ही होता है इसके अलावा देश के अन छेतर जैसे कोईला तेल और रिफाइन करना ग्यास लिकाना और आदी के लिए इन मशीनिरी का प्रयोग किया जाता है इस सरकारी कंपनी की काम कर रहे हैं लोगों का मश्ज़ूरों को भी इसी तरह अधिकार होते है और उनका वेतं और सुविधाय नीजी छेतर से बहतर होती है लेकिन जब इस सरकारी कंपनिया और दियों पत्यों के हातों में चली जाएंगी तो जाहिर सी बात है कि वो उन्हीं जनता के फाइदे नहीं बलकि अपनी फाइदे के लिए चलाएंगे यहां काम कर रहे हैं मज़़ूरों से लेकर देश के आम जनता को नुकसान होगा मुनाफे की ओर में महंगाई भी बढ़ेगी और सरकार सेवाए महंगी हो जाएगी इसके अलावा इस प्रक्ट्रिया में चलते अगर सब कुछ बिग जाएगा तो सरकार के पास क्या रहेगा पूंजी पत्ती अपनी मनमानियों पर ही उतर सकता है अपने हाथ काट चुकी सरकार अपना पैसा तमाशा देख सकता है अलावा कोई उसके कोई चारा नहीं है पात्रा कारोग नोटबंदी में कॉंग्रेस को किलो की भाव मिली नोटें लोग बोले चौकीदार पकोड़े तल रहा था क्या मोजी सरकार ने साल 2016 में नोटबंदी की जिससे लेकर सरकार की तरफ से बड़े-बड़े दावे किये गए मगर सभी दावे खोकले निकले रिजर्व बैंग ने नोटों की गिंती पूरी की और बता दिया कि बैंग की कई नोट में से 99 फीसद से ज्यादा पैसे बैंग में वापस आ चुका है मगर बीजेपी प्रक्तर संबित पात्रा हर दिन ने खुलासे कर रही है बीजेपी की तरह से अधिकारिक तौर पर प्रेस कॉंफिंस करते हुए संबित ने कहा जहां तक मेरी जानकारी है नोट बंदी के दौरान कभी 600 करोन रुपए कॉंग्रेस की दफ्तर पहुच गये थे पात्रा ने कहा करनाटक के मंत्री डीके शिफ कुमार और्ने के खिलाब धन्ष चोधन का एक मामला दर्ज किया है एजी के अधिकारियों की माने तो ये मामला चोरी और हवाला लेन देन का है टीवी डिबेट के ओवेन जीफी का निदेशन बनने की ख्याती प्राप्त करने वाले संबित प्रात्रा के इस बयान पर सोचल मीडिया पर उनकी खूब खिली उड़ाई जा रही है एक यूजर ने लिखा और बीजेपी सरकार की सारी एजेंसिया पकोड़े तर रही थी उस वक्त एक अन्य यूजर लिखता है जब सब कुछ जानते हो करवाई क्यों नहीं कर रहे हो ये आदमी सिर्फ जूट बोलना जानता है अंके दिक्षद लिखते हैं काश मोधी जी प्रधानमंत्री होते हैं काश बीजेपी सत्ता में होती तो शायद कोई आक्शन लिया जाता और भगत राजीव नाम के यूजर लिखते हैं इसका मतलब मोधी भी भागिदार है सब मालूम होते हुए भी अभी धकारवाई नहीं कर रहा है राफेल गुटालें बड़े खुलासे के बाद प्रकाश राज ने किया सवाल मोधी जी अब आप कहा मुझ चुपाएंगे फ्रांस के फूर राजप्रती फ्रांस पाउलान वर अब बड़े खुलासे के बाद पूरे देश में मोधी सरकार के अलोचना बढ़ती जा रही है सिर्व राजनीती ही नहीं बलके अन्चेत की हस्तियां में मोधी सरकार पर सवाल उठा रहे हैं लॉफेल गुटाले पर उलान के बयान के बाद हिंदी और तमिल फिल्म के अभिनेता और समासेवी प्रकाश राज भी इस पर अपनी प्रतिक्या देने भी पीछे नहीं हट रहे हैं प्रकाश राज ने प्रिया मोधी पर निशाना साथते वे कहा सर्वोच पत पर बैठे वे मालनी मोधी अब आप अपना चैरह कहां छुपाएंगे फ्रांस के पूर राजपती फ्रांस पाउलान के बयान को शेयर करते वे प्रकाश राज ने सवाल किया मोधी सरकार के जवाब मागने के लिए इसी साल अभी नेता प्रकाश राज ने जस्ट आस्किंग अभी यान शुरू किया था जिसका हवारा देते हुए एक बार फिर से उन्होंने मोधी सरकार पर सवार उठाया है बतादे हाली में फ्रांस के पूर राश्पती ने मीडिया पार्ट से इंटर्व्यू में इच बाते की कि भारत की सरकार ने जिस सर्वेस ग्रूप का नाम दिया उसमें डसौल से बातचीत की भारत सरकार ने उन्हें सिर्फ अनिलंबानी की रिलाइंस का नाम सचाय था और तब डसौल ने अनिलंबानी संपर किया हमारे पास कोई विकल्प नहीं था हम तो विकल्प दिया गया उससे हमने स्विकार किया है वारणसी में खारी कुर्सियों को देख पीम मोधी को आया पसी नाजनता से क्या पीर बैठ जाओ बैठ जाओ पीम मोधी 17 सतंबर को अपना 16 जनव दिन मनानी बारणसी पहुचे थी अगले दिन यारी 18 सतंबर को मोधी का एकारिक्रम बनारे सिंदू विश्व विद्याले के एमफी ठीएटर मैदान में आयोजित किया गया था मीडिया रिपोर्टर राजनीती सुत्रों की माने तो लोकसभा चुनाओ की अधिसूच ना जानी होने से पहले या उनकी अंतिम सभा थी इस कतित अंतिम सभा में जो हुआ वो पीम मोधी को बहुत परशान करने वाला है पीम अपने निधारित समय में एक घंटा लेट पहुचे सबा के समय दस बजे निधारित किया गया था जिसके बाद वे साड़े दस बढ़ा दिया लेकिन पीम 11.14 पर पहुचे साड़े दस बजे पीम ने भाशन देना शुरू किया जो 12-22 बजे तक चला लेकिन इस बीच जो हुआ उसके प्रधार मंत्री के पसी ने चुड़ा दिये पिम मोदी का भाशन शुरू होने के महर दस 12 मिनिट बाद ही पंडाल धीरे धीरे खाली होने लगा प्रधार मंत्री बोलते रहे जनता निकलती रही दरसल मोदी ने जैसे ही अपने प्रारंबिक संबोधन के बाद चार साल की उपलब्धियों को गिनाना शुरू किया जनता भी उठकर चल दिया हालात यह हो गई कि प्रधान मंत्री को अपने भाशन के बीच में लोगों से अपील करनी पड़ी बैट जो भईया बैट जो भईया पिम में अपने घंटे की भाशन में इस वाक्य को तीन बार दोहराया लेकिन जनता पर कोई असर नहीं पड़ा शाह जनता अब जुमले सुनने में अपना वक्त बरबाद नहीं करना चाहती प्रत्यक्षदर्शियों कहना है कि पीम का चेहरा हताशा से भरा हुआ था वो बार बार अपने माथे का पसीना पोच रहे बार बार पानी पीते रहे बीच बीच में हाथ भी जोडते रहे कुछ साल पहले तक जिस प्रधार मंत्री की लोग प्रियता की तुल्ला इंद्रा गाधियों नेरू से की गई थी आज उसके संसिधी छेत्र की जनता उन्हें सुनना नहीं चाहती ऐसा क्या हो गया पिछले चार साल में अब इसका जवाब तो जनता ही 2019 में देगी क्या आक का खुलासा गुजरात में मोदी के सीम रहते 2140 करोन का हुआ खोटाला 16 सालों तक सरकारी खर्चे का हिसाब नहीं रश्टचार मुक्ता नारा देने वाली प्रधान मंत्री के ग्री राज गुजरात में हजारों करोन का खुसाला सामने आया है और ये घोटाला उनकी कारिकाल के दौरान भी हुआ है लेकिन हैरत की बात यह है कि सालों तक यह सब चलता रहा और कोई कारवाई नहीं की गई क्याग ने अपनी रिपोर्ट में इसका खुलासा किया है गुजरात में भी सरकारी धन के खर्चे के इस्तमाल में गरबड़ी का मामला सामने आया है 16 वर्षों से 19 विभागों के कई मदों में खर्च धन का हिसाब किताब ही नहीं दिया गया वर्ष 2018 में आई क्याक की आउडिट रिपोर्ट में इसका इस गरबड़ जाले का खुलासा हुआ है ये मामला बिहार के चारा गुटाले जैसा ही है वहां कि इसी तरह अलगर सरकारी सोत्रों से पैसा निकालने के बाद उनके खर्च का हिसाब नहीं था वर्ष 2001 में लेकर वर्ष 2015-16 के बीच करीब 2140 करौन रुपय का इस्तमाल कहा हुआ इसका सरकार ने उप्योगिता प्रमानपत्र नहीं दिया है ये पैसा किसी एक या दो मामलों में गायब नहीं हुआ बलकि 100 से ज़्यादा मामलों में पैसे की गड़बड़ी की गई है खुलासा हुआ कि 14.41 करोन के गबन में 155 से जादर मामलों में सरकार ने कोई कारवाई नहीं की 2528 कारियों के लिए जारी 2228.03 करोन रुपय का हिसाब किताब पिछले 8 साल से अधिक समय से लटका हुआ है इसी तरह 64 कारियों के लिए जारी 2050 करोन की धनराशी का उपयोगिता प्रमान पत्र 6 से 8 साल बीच आने के बाद भी जमा नहीं हुआ वहीं 114.50 करोन के 155 से जादर उपयोगिता प्रमान पत्र 4 से 6 वर्ष बीच आने पर भी नहीं जमा हुए इसके अलावा 942.45 करोन के यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेस्ट एक से दो साल के बीच से लिलंबित है इतनी लापरवाही तब है जब गुजरात के वित्य मंत्री नियम 1970 और जनरल फाइनेशियल रूल्स 2005 के मताबिक किसी भी विशेश योजडा की तहत अगर बजट जारी हो तो वित्य वर्ष खतम होने के अधिक्तम 12 महीने के भीतर उसका हिसाब किताब सहित उप्योगिता प्रमानपत्र शाषिन में जमा कर दिया जाए ताकि बता चले कि धनराशी का सही इस्थिमाल हुआ है या नहीं सिर्फ इतना ही नहीं नियम के मताबिक जब तक कोई विभाग ये सरकाई संस्ता जारी बजट को फ्योगिता प्रमानपत्र ना दे दे तब तक उसे दूसरा बजट ना जारी किया जाए लेकिन नियम सिर्फ कागस पर ही जिन्दा है क्योंकि 2,140 करोण रुपे का हिसाब नहीं दिया गया और विभागों को इसके बावजूर बजट मिलता रहा अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले